नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D Animation और 2D Animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे कोई भी कैरेक्टर को हम कैसे चेयर पे बिठाते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा मेरे जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं इस टाइप का जो कोदाल चला रहा है कैरेक्टर, इसको हम कैसे क्रिएट करते हैं आज की इस वीडियो में आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चैनल दिखा रहा हूँ जिसका नाम है हिन्दी Kahaniyan। तो इस पे मैं एक कार्टून बना के लगाता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक जादुई हथौड़ा करके एक कहानी है, इसको मैंने अभी एक, एक दिन पहले मैं एक वीडियो लगाया हूँ। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन आ रहा है वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो पे वापस आते हैं। तो दोस्तों ये हमारा जो है कैरेक्टर है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने दो लेयर में क्रिएट किया है, एक तो बैकग्राउंड हो गया और एक कैरेक्टर हो गया। और कैरेक्टर को जब भी कोई भी Animation करते हैं तो आपको लेयर में डिवाइड करना ज़रूरी होता है, तभी आप Animation कर सकते हैं। और मैंने इस पे बहुत सारा वीडियो पीछे बनाया हूँ, आप जाके देख सकते हैं। तो इस लेयर के अंदर आते हैं, यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं कि हर लेयर हमारा जो है अलग-अलग क्रिएट किया गया है। अब हम इसको Animation के तौर पे यूज करते हैं। तो हम क्या करेंगे कि पहले कुदाल उठाता है और फिर रखता है, तो हम एक पोज यहाँ पे क्रिएट करेंगे और फिर सेकंड पोज को। तो हम क्या करते हैं, इसको एक पोज को क्रिएट करते हैं। तो हम इसको जो है कुदाल को उठाते हैं यहाँ पे इस टाइप से, इसको थोड़ा सा और हम इस टाइप से कर देते हैं। इसको भी हम रोटेट करेंगे, तो मैं ऊपर कर लेता हूँ लेयर पे। और हम इस हाथ को भी पकड़वाना है क्योंकि दोनों हाथ से कुदाल चलाता है, तो हम इसको भी रोटेट कर लेते हैं और इसको भी हम यहाँ पे चेंज करते हैं। यहाँ पे रखते हैं और इसको रोटेट करके हम इसको भी ऑफ कर देते हैं।
इस टाइप से हमने जो है एक सीन को क्रिएट किया हूँ। अब क्या करेंगे, दूसरा सीन को क्रिएट करेंगे। तो हम इसको क्या करते हैं, 20 फ्रेम तक हम Animation करेंगे। तो यहाँ से हम 20 फ्रेम पे एक एफ सिक्स लगाते हैं और हम एक बीच में लगाएंगे, 10 फ्रेम पर एफ सिक्स लगाते हैं। और इस पोज को हम चेंज करेंगे। तो कैसे चेंज करते हैं तो इसको देखते हैं हम। तो ये जो है कुदाल हमको यहाँ पे चाहिए इस टाइप से, और ये हाथ हमारा रोटेट होके इस पे आ जाएगा और पूरा बॉडी इसका भी है रोटेट होगा। इस टाइप से रोटेट होगा और इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ इस टाइप से। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम यहाँ पे मैच करते हैं। इतना हमने मैच कर दिए। अब क्या करते हैं, इसको हमको कुदाल को थोड़ा सा आगे करना है यहाँ पर, और इस हाथ को थोड़ा सा सीधा करना है और ये यहाँ पे रखना है। इसी टाइप से इसको भी हम क्या करेंगे, इस हाथ को भी हम इसको कुदाल को पकड़ना चाहिए। इस टाइप से हमारा जो है आप देख सकते हैं Animation इस टाइप से होगा। इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से हम फ्रेम को आगे बढ़ाते हैं और थोड़ा दूर तक इस ले जो पॉइंट है इसको रोकेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से हम मान लो 3 फ्रेम तक आगे बढ़ाते हैं और इसको मैं 3 फ्रेम आगे कर देता हूँ यहाँ तक। यहाँ आने के बाद थोड़ा देर रुकेगा, फिर ये कुदाल उठाएगा। तो हम इसको अब क्या करेंगे, क्लासिक ट्विन लगाते हैं। आप देख सकते हैं अब जो यहाँ से Animation सही से नहीं हो रहा उसको हम चेंज करेंगे। अब हाथ इसका सही से Animation नहीं हो रहा तो हम क्या करेंगे, चेंज करेंगे।
यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे आते हैं और इसको मैं सेट करता हूँ यहाँ पर, इसको पीछे करते हैं और इसको हम पीछे करते हैं, ये यहाँ पर। अब देख सकते हैं ये हो गया। अब यहाँ पे आने के बाद थोड़ा देर रुकेगा और फिर ये ऊपर की ओर जाएगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे आते हैं, इसको मैं थोड़ा सा रोटेट करता हूँ, इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ। अब मैं कंट्रोल इंटर प्रेस करता हूँ, देखिए अभी कोई Animation नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे हम जाते हैं बाहर, बाहर जाने के बाद हम 25 फ्रेम तक इसको हम फ्रेम क्रिएट करेंगे। अब देखते हैं कंट्रोल इंटर, आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से इसमें जो है Animation होने शुरू हो गया। अब यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो इसको हम सही करेंगे। इसको मैं यहाँ से फ्रेम को डिलीट करता हूँ। अब कंट्रोल इंटर करते हैं, अब देख सकते हैं ये सही हो गया है। अब हमारे पास एक Animation है, आप देख सकते हैं इसको हमने क्रिएट किए हैं जो इस टाइप के होते हैं, जैसे गिरता है तो कुछ उछल के मिट्टी जो है बाहर की ओर जाता है। तो हम इसको यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पे हम एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं और यहाँ पे एक पेस्ट करते हैं और इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ।
यहाँ से मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। अब मैं कंट्रोल इंटर करता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ से जो है इस टाइप से इसमें Animation होना शुरू हो गया। तो ये था दोस्तों, कोई भी कैरेक्टर को हम जब कुदाल चलाते हैं तो वहाँ से मिट्टी भी निकलना चाहिए जब कुदाल गिरता है यहाँ पे। तो, तो ये था दोस्तों कोई भी कैरेक्टर को हम कैसे Animation करते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.